हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? फ्रेंड्स INFOMARKET चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे टैंकर की डीप ली जाती है और कैसे उसको खाली करवाया जाता है। फ्रेंड्स, तो बने रहिए वीडियो के साथ। फ्रेंड्स फ्रेंड्स सबसे पहले बता दूं कि गाड़ी आने के 15 से 20 मिनट बाद ही डीप लेना चाहिए। उससे पहले आप गाड़ी की सील और लॉक को अच्छे से चेक कर सकते हैं। फ्रेंड्स फ्रेंड्स डीप लेने से पहले वॉल्व को नीचे गिरा देते हैं। चारों वॉल्व हमने गिरा दिए हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, ये रोड होती है, इसे डीप रोड कहते हैं। फ्रेंड्स फ्रेंड्स आपको बता दूं कि यदि एक गाड़ी में चार पार्ट्स है तो चारों पार्ट्स की डीप रोड अलग-अलग होती है और सभी डीप रोड जो है कंपनी द्वारा सर्टिफाइड होती है और इनका सर्टिफिकेट लेटर यानी कैलिब्रेशन लेटर आप ड्राइवर से मांग सकते हैं डीप रोड को ओरिजिनलिटी चेक करने के लिए, यानी कि डीप ओरिजिनल है या नहीं। अब हम जो डीप लेवल है उससे आधा इंच ऊपर आधा इंच नीचे तक हम पेस्ट लगा देते हैं। पेस्ट लगाने के बाद हम टैंक में डीप डुबाते हैं टैंकर में और वापस निकाल लेते हैं। अब हम देखेंगे कि फ्रेंड्स जो कलर है पेस्ट का वो डार्क हो चुका है और जो डी एल लेवल है उससे ऊपर ही ये कलर है फ्रेंड्स। और जहाँ पर ये डार्क हुआ है फ्रेंड्स, ये डी एल लेवल से ऊपर है, यानी ये डी एल लेवल का मार्कर है फ्रेंड्स। इस मार्क तक भी ये होता तो ये पार्ट्स ओके होता और अभी भी ये ऊपर है, यानी कि ये पार्ट्स ओके हैं। ऐसे ही फ्रेंड्स देखिए डी एल लेवल होता है फ्रेंड्स, इस लेवल तक अगर होता है तो सही है फ्रेंड्स, प्रोडक्ट की क्वांटिटी सही है। ऐसे ही हम तीनों पार्ट्स को भी चेक कर लेते हैं फ्रेंड्स। अब हमने गाड़ी खड़ी करवा दी है पॉइंट्स पे फ्रेंड्स और अब हम रीडिंग ले रहे हैं। सभी मशीनों की रीडिंग लेना बहुत ज़रूरी होता है फ्रेंड्स। हमने सभी मशीनों की रीडिंग ले ली है। रीडिंग नोट करने के बाद फ्रेंड्स देखिए जो पुराने सैंपल होते हैं उसको हम बाल्टी में खाली करवा देते हैं फ्रेंड्स, ताकि हम नए सैंपल इन बोतलों में भर सकें। गाड़ी खाली करवाने से पहले इन सैंपलों को लेना बहुत ज़रूरी होता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अब हम रीडिंग नोट करने के बाद मशीनों की रीडिंग हमने नोट कर ली है। अब उसके बाद हम डीप चेक करेंगे हमारे टैंक की। और फ्रेंड्स टैंक की डीप कैसे के चेक की जाती है ये ऑलरेडी मैंने आपके लिए वीडियो बना रखा है ये, और इसकी लिंक वीडियो की मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देख लेना ताकि वीडियो ज़्यादा लेंदी ना हो, इसलिए आप वो वीडियो देख लेना कैसे टैंक की डीप ली जाती है। देखिए फ्रेंड्स अब हम बाल्टी में प्रोडक्ट्स को लेते हैं, यानी कि हर पार्ट से हम दो-दो बाल्टी प्रोडक्ट निकाल लेते हैं, ये चेक करने के लिए कि क्वालिटी सही है या नहीं, इसमें पानी वगैरह की मात्रा तो नहीं है फ्रेंड्स। ये चेक करने के बाद जो प्रोडक्ट्स होते हैं फ्रेंड्स, दो-दो बाल्टी हम सब टैंक में डाल देते हैं।
ध्यान रहे, पेट्रोल की बाल्टी हमें पेट्रोल टैंक में और डीजल की बाल्टी हमें डीजल टैंक में डालनी है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स पार्ट्स, सभी पार्ट्स चेक होने के बाद हम एक एक बाल्टी एक्स्ट्रा निकाल लेते हैं, एक डीजल की और एक पेट्रोल की फ्रेंड्स, ताकि हम उससे अपना सैंपल भर सकें। फ्रेंड्स हमने बाल्टी में से अपने सैंपल भर लिए हैं फ्रेंड्स। सैंपल भरने के बाद फ्रेंड्स हम ड्राइवर से कह देंगे कि वो अपना कनेक्शन कर लें, लेकिन जब तक हम ना कहें ये वॉल्व घुमाए नहीं, इसको गाड़ी चालू नहीं करना है, पार्ट्स खाली नहीं करना है अभी, क्योंकि अभी हमने जो सैंपल लिए हैं उसकी हम डेंसिटी और टेम्परेचर चेक करेंगे और उसका मिलान हम इनवॉइस जो इन्होंने हमें दिया है उससे करेंगे। इनवॉइस से मिलान होने के बाद यानी कि इनवॉइस में जो डेंसिटी आई है वो टेम्परेचर आया है वो सेम होना चाहिए। दो तीन पॉइंट का अंतर होगा तो चलता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स डेंसिटी और टेम्परेचर कैसे लिया जाता है इसका भी वीडियो मैंने बना रखा है, तो मैं वीडियो लेंदी नहीं करूँगा, ये ये आप डिस्क्रिप्शन में देख लेना, मैं लिंक प्रोवाइड कर दूँगा फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स ओके होने के बाद हमने गाड़ी पूरी खाली करवा दी है, डेंसिटी और टेम्परेचर मिल चुका था फ्रेंड्स। गाड़ी पूरी खाली होने के बाद हमने दो तीन राउंड गाड़ी को घुमवाया है और उसके बाद अब जो प्रोडक्ट बचा हुआ है उसको हम बाल्टी में निकलवा लेते हैं और बाल्टी में निकले हुए प्रोडक्ट को हम टैंक में डलवा देंगे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अब हम जो है गाड़ी पूरी तरह से खाली होने के बाद वापस से टैंक की डीप चेक करते हैं, उसको नोट कर लेते हैं और साथ ही हम जितनी मशीनें थी उन सब मशीनों की वापस से रीडिंग भी नोट कर लेते हैं। फ्रेंड्स रीडिंग नोट करने के बाद और डीप नोट करने के बाद हम पहले वाली डीप और अभी वाली डीप और रीडिंगों का मिलान करके टैंक का माइनस प्लस निकालते हैं। ये कैसे निकालते हैं फ्रेंड्स, ये अगले वीडियो में आपको बताऊंगा। Thank you for watching friends.